आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे PHARMACEUTICS chapter one PHYSICAL PHARMACEUTICS के MCQ, जिसमें हम कौन-कौन से टॉपिक्स कवर करेंगे। MCQ कवर किए जाएंगे from question number 1 to question number 10 with complete explanation. नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है स्तुति, LEARNINGPHARMACY चैनल पे आपका स्वागत है। LEARNINGPHARMACY चैनल पे आपको मिलेंगे एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट वीडियोस जो कि Pharmacy फील्ड से रिलेटेड हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो उसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि बहुत से लोगों को इसका बेनिफिट हो पाए, और चैनल को Subscribe कीजिए ताकि आपका Support हमारे साथ यूं ही बना रहे। क्लिक कीजिए चैनल पे दिए हुए बेल आइकन पे ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करें उसके रिगार्डिंग आपको नोटिफिकेशन मिल पाए और आप उस वीडियो को ईजिली देख पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना आज का session. Now first question is, colloid particles have what type of rheology? Colloid particles की किस टाइप की rheology होती है? ऑप्शन ए है non-Newtonian flow, option B Newtonian flow, option C pseudoplastic flow and option D none of this. So answer है इस क्वेश्चन को option A non-Newtonian flow. अब देख लेते हैं थोड़ा सा कोलॉइडल सॉल्यूशन के बारे में। क्या होते हैं कोलॉइडल सॉल्यूशन? एक मिक्सचर होता है जिसमें very small particle of one substance distribute होते हैं evenly throughout the another substance. Small particle one substance के इवनली डिस्ट्रीब्यूट होते हैं throughout in the another substance. ये जो अनदर सब्सटेंस होता है यूजुअली सॉल्यूशन फॉर्म में होता है। कोलॉइड पार्टिकल जो होते हैं वो क्या होते हैं, थोड़े कोलॉइड पार्टिकल जो होते हैं उनके साइज थोड़ा सा लार्जर होता है than that of true solution and थोड़ा सा स्मॉलर होता है then that of suspension. Means solution के जो पार्टिकल्स होते हैं वो और भी फाइन होते हैं कोलॉइड से, एंड सस्पेंशन के जो पार्टिकल्स होते हैं वो और भी थिक होते हैं और भी मोटे होते हैं as compare to that of colloidal solution. तो देख लीजिए पार्टिकल साइज भी दिया हुआ है। पार्टिकल साइज सॉल्यूशन के पार्टिकल्स का lesser than ten to raised power minus seven, minus में जितनी पावर बढ़ती जाती है उतना ही साइज जो है वो स्मॉल होता जाता है। पार्टिकल साइज कोलॉइडल सॉल्यूशन का देखिए ten to raised power minus seven to ten to raised power minus five, ये रेंज भी आपको याद करनी चाहिए, ये भी कई बार एग्जाम्स में पूछ ली जाती है। एंड सस्पेंशन पार्टिकल साइज जो है वो greater than ten to raised power minus five, suspension के पार्टिकल सबसे ज़्यादा थिक होते हैं as compare to colloids and true solution. Now rheology क्या होती है? rheology एक साइंस होती है जो डील करती है with the flow of liquid and deformation of solids. Rheology एक ऐसी ब्रांच होती है फिजिक्स की जो डील करती है लिक्विड्स के फ्लो में and deformation of solid. Deformation mean जो शेप चेंज इन शेप होती है सॉलिड्स की, जो शेप चेंज होती है उस पर जो साइंस डील करती है उसको हम rheology कहते हैं एंड इसको मेजर किया जाता है बाय यूजिंग रियोमीटर। सो अभी हम देख लेते हैं थोड़ा सा इन सारे फ्लोज के बारे में अपनी नेक्स्ट स्लाइड पे। ना हमने अपनी पिछली स्लाइड में देखा Newtonian, non Newtonian, pseudoplastic flow के बारे में। एक डायलेंट, डायलेटेंट फ्लो भी होता है। सो, ये ग्राफ जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसका हर पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ आप इसको ध्यान से सुनिए जो भी आपको इस पे एक्सप्लेन किया जाएगा।
सबसे पहले देख लेते हैं शीयर स्ट्रेस क्या होता है। अगर हम सिंपल भाषा में देखें तो शीयर स्ट्रेस होता है जो फोर्स हमने किसी सब्सटेंस पे लगाया, हमारे द्वारा लगाया हुआ फोर्स किसी भी सब्सटेंस पे, उसको हम शीयर स्ट्रेस कहते हैं। एंड शीयर स्ट्रेन क्या होता है, हमारे फोर्स लगाने के कारण उस सब्सटेंस पे जो चेंज आया उसको हम कहेंगे shear strain. So yield stress क्या होता है? यील्ड स्ट्रेस होता है minimum stress required to produce continuous deformation in the solid. कम से कम फोर्स जो चाहिए किसी भी सॉलिड की शेप को चेंज करने के लिए या किसी भी सब्सटेंस की शेप को चेंज करने के लिए जो कम से कम स्ट्रेस हमारे द्वारा लगाया जाता है उसको हम कहते हैं यील्ड स्ट्रेस। dilatants क्या होते हैं अभी देख लेते हैं वन बाय वन सबका। आइडल बिंगम प्लास्टिक देखिए, आइडल बिंगम प्लास्टिक को अगर हम थोड़ा सा कोरिलेट करें तो आप केचप से कोरिलेट कर सकते हैं। केचप एक्चुअली तो pseudoplastic फ्लो का एग्जाम्पल है, बट इसको आपको समझाने के लिए मैं बताती हूँ। जैसे केचप को आप जब बॉटल को उल्टा करते हैं केचप की बॉटल को, तो उस पर थोड़ा सा फोर्स लगाते हैं तो थोड़ी देर के बाद केचप जो है वो बॉटल से बाहर आता है। तो वही जो स्ट्रेस लगाया जाता है जिससे कि वो बॉटल से बाहर आए, वही जो है उसको हम कोरिलेट कर सकते हैं यील्ड स्ट्रेस से। इतना स्ट्रेस हमने लगाया तब वो जाके केचप जो है वो बॉटल से बाहर आता है। तो आइडल बिंगम प्लास्टिक में यही होता है, मिनिमम स्ट्रेस होता है और उसके बाद जो उसमें डिफॉर्मेशन आती है किसी भी सब्सटेंस में। देन इसमें प्लास्टिक फ्लो भी ऐसे ही होता है, मिनिमम स्ट्रेस लगाया जाता है, देन उसमें सब्सटेंस में डिफॉर्मेशन होती है। dilatants क्या होते हैं? डायलेटेंट को हम शीयर थिकनिंग एजेंट भी कहते हैं। देख लेते हैं कैसे, क्यों कहते हैं इनको शीयर थिकनिंग एजेंट, बिकॉज ये थिक होते हैं जब इन पे हम स्ट्रेन, थिकन्स विद स्ट्रेन, जब हम इन, जब इनका स्ट्रेन, जब हम इन पे फोर्स लगाते हैं, जब हम इन, इन पे कुछ एक्सटर्नल एक्शन करते हैं तो ये थिक होते रहते हैं। एग्जाम्पल देख लेते हैं, जब कॉर्न स्टार्च को वाटर में मिलाया जाता है, वाटर डाला जाता है कॉर्न स्टार्च में, और जैसे जैसे हम उसको शेक करते रहते हैं तो वैसे वैसे उसका मिक्सचर जो है वो थिक होता रहता है, इसीलिए उसी को हम डायलेटेंट कहते हैं। इसीलिए डायलेटेंट जो है उनको शीयर थिकनिंग एजेंट भी कहते हैं। बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम में। एग्जाम्पल देख लीजिए, corn starch and water, silica and polyethylene glycol and quick sand जो है डायलेटेंट के अंदर आते हैं। Newtonian फ्लो में आप वाटर को देख सकते हैं। Newtonian फ्लोज जो हैं उनका कोई, उन पे कोई असर नहीं पड़ता स्ट्रेस और स्ट्रेन का। पानी को आप चाहे जितना भी मिला लें उसकी विस्कोसिटी में कोई चेंज नहीं आता, ना वो थिक होता है ना वो थिन होता है। तो Newtonian में हम देख सकते हैं एग्जाम्पल ऑफ वाटर। इंडिपेंडेंट होता है स्ट्रेस और स्ट्रेन पे, कॉन्टिन्यूस का ग्राफ होता है इसका, स्ट्रेट ग्राफ होता है। देन हम देख लेते हैं pseudoplastic में, इनको हम शीयर, शीयर थिनिंग एजेंट भी कहते हैं। इनकी विस्कोसिटी डिक्रीज होती है स्ट्रेन, जैसे जैसे हम इस पे, जैसे जैसे इस पे स्ट्रेन लगता रहता है, जैसे जैसे हम इस पे स्ट्रेस लगाते रहते हैं एक्सटर्नल, इनका, इनकी जो इनकी जो, इनकी जो फॉर्म होती है वो उसकी विस्कोसिटी जो होती है वो और कम होती रहती है। एग्जाम्पल देख सकते हैं सिरप्स का। सिरप स्टैटिक फॉर्म में जब रखी होती हैं तो थोड़ी सी वो हार्ड हो जाती हैं, बट जब उन, उन पे हम एक्सटर्नल, एक्सटर्नल प्रेशर लगाते हैं, जब उसको हम शेक करते हैं तो वो थिन हो जाती हैं और ईजिली बॉटल से बाहर आ जाती हैं। सेम एग्जाम्पल है केचप का, पहले थिक फॉर्म में होते हैं जब स्टैटिक फॉर्म में होते हैं, बट थोड़ा सा शेक करने पर वो लिक्विड की फॉर्म में आ जाते हैं एंड देन ईजिली बॉटल से बाहर आ जाते हैं। तो ये ग्राफ बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसे प्लीज़ आप ध्यान रखें।
So this is all about ये सारे फोर्सेस के बारे में। Now Ostwald viscometer is used to determine the viscosity of. Ostwald viscometer use किया जाता है विस्कोसिटी डिटरमाइन करने के लिए किसकी? ऑप्शन है Non-Newtonian फ्लूइड्स की, ऑप्शन बी Newtonian फ्लूइड्स की, option C both of the above या option D none of the above. So answer है इसका option A non Newtonian fluid. Non Newtonian fluid जो हमने पिछले ग्राफ में देखा dilatants एंड pseudoplastic, उनको हम Non-Newtonian फ्लूइड्स कहते हैं दोनों को ही। सो आंसर इसका Non-Newtonian fluid. Ostwald viscometer एक इस तरह का एपरेटस होता है, इसमें क्या किया जाता है कि फिल किया जाता है लिक्विड को अपर यहाँ तक, अपर मेनिस्कस तक, इसकी ट्यूब के अपर मेनिस्कस तक। देन स्टॉप वॉच को ऑन किया जाता है, टाइम नोट किया जाता है कि कब तक लिक्विड जो है वो इस मेनिस्कस से इस मेनिस्कस तक, तक जो आता है तो उसमें कितना टाइम लगता है वो स्टॉप वॉच से नोट किया जाता है। देन Non-Newtonian flow जो है उसको डिस्क्राइब कर सकते हैं बाय यूजिंग एपरेंट विस्कोसिटी, जिसकी यूनिट जो है पास्कल सेकेंड होती है। एपरेंट विस्कोसिटी को हम डिनोट करते हैं इस फॉर्म में, इस ये सिंबल होता है एपरेंट विस्कोसिटी का, जो कि होता है shear stress divided by shear strain, जो हमने, हमने अभी पिछले ग्राफ में देखा। सो Newtonian फ्लूइड्स क्या होते हैं? Water, organic solvent and honey. The viscosity is only dependent on temperature. Newtonian fluids क्या होते हैं? Newtonian फ्लूइड्स वो फ्लूइड्स होते हैं जिन पे कोई फर्क नहीं पड़ता, जितना हम स्ट्रेस लगाएं उनमें कोई फ-, फर्क नहीं पड़ता। जैसे वाटर को कितना भी शेक करें या हनी को कितना भी करें या ऑर्गेनिक सॉल्वेंट कितना भी इन पे हम एक्सटर्नल प्रेशर लगा, फोर्स लगाएं तो उस पर कोई असर नहीं आता, बट इन पे फ़र्क पड़ता है टेम्परेचर का एंड प्रेशर का। एक्सटर्नल टेम्परेचर अगर ज़्यादा होता है, जैसे हनी के केस में अगर एक्सटर्नल टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो हनी जो है वो लेस विस्कस हो जाएगा, थिन हो जाएगा। तो Newtonian फ्लूइड्स पे फ़र्क नहीं पड़ता एक्सटर्नल फोर्सेस का, बट फ़र्क पड़ता है एक्सटर्नल टेम्परेचर एंड प्रेशर का। So this is all about this question. Now the greater the thixotropy, the dash is the physical stability of suspension. जितनी ज़्यादा thixotropy होगी उतनी ही क्या होगी फिजिकल स्टेबिलिटी सस्पेंशन की, उतनी ही हायर होगी, इक्वल होगी, लोअर होगी और option D no change. So answer है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए हायर। जितनी ज़्यादा thixotropy होगी उतनी ही ज़्यादा फिजिकल स्टेबिलिटी होगी सस्पेंशन की। thixotropy जो है उसको हम pseudoplastic बिहेवियर से भी हम कोरिलेट कर सकते हैं। पिछले स्लाइड में हमने देखा था pseudoplastic ऐसे सब्सटेंस होते हैं जिनको जो स्टैटिक फॉर्म में थोड़ा सा सॉलिड होते हैं, बट जब उनको शेक किया जाता है तो वो लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ऐसी इस तरह की प्रॉपर्टीज़ हमें चाहिए होती हैं। अगर हम सस्पेंशन बनाते हैं हमें चाहिए कि वो स्टेबल हो। अगर उसके पार्टिकल सेटल हो भी गए हैं थोड़ी देर की, अगर उसमें पार्टिकल नीचे सेट, सेटल हो भी गए हैं थोड़ी देर के लिए सेडिमेंटेशन के कारण, तो जब हम उनको शेक करें इक्वली वो पार्टिकल डिस्पर्स्ड हो जाए और वो स-, हमें इक्वल उसकी डोज जो है मिले जब हम उसको इस कंटेनर के थ्रू लें। सो वही यहाँ पर मेंशन है, thixotropy time dependent shear thinning property होती है, सेम एज pseudoplastic. एग्जाम्पल हमने देखा सिरप्स एंड सस्पेंशन के केस में। Certain gel and fluids that are, that are thick under static condition, वो फ्लो होने लगते हैं जब उनको शेक किया जाता है। सो thixotropy को रिलेट कर सकते हैं pseudoplastic से। नाउ thixotropy का ही उल्टा होता है रियोपैक्टिक, जैसे हमने डायलेटेंट में देखा था कि जैसे जैसे हम उस पर एक्सटर्नल स्ट्रेस लगाते जाएंगे, जैसे जैसे हम उसको शेक करते जाएंगे, वैसे वैसे वो और थिक होता जाएगा और विस्कस होता जाएगा, जैसे हमने देखा था कॉर्न स्टार्च और वाटर के केस में। So this is all about this question. Now as the temperature increases the surface tension, temperature जब बढ़ता है तो surface tension पे क्या इफेक्ट पड़ता है उसका? surface tension इंक्रीज होता है, फर्स्ट इंक्रीज then decrease होता है, डिक्रीज होता है surface tension या नो चेंज। तो आंसर है इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी, डिक्रीज होता है जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज होता है। देखिए ग्राफ रिलेट किया हुआ है इससे, जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है वैसे वैसे surface tension जो है डिक्रीज हो रहा है। क्यों होता है ऐसा? Because surface tension में क्या होता है कि मॉलिक्यूल जो है उनमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगता है, बल्क मॉलिक्यूल जो है वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगाते हैं सरफेस मॉलिक्यूल्स पे, जिसके कारण सरफेस मॉलिक्यूल जो है वो बल्क में आने की कोशिश करते हैं। बट टेम्परेचर जब बढ़ता है तो क्या होता है कि ये जो बॉन्ड है ये टूट जाता है। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो होता है, because force of contraction between the molecule जो है वो डिक्रीज हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है कि मॉलिक्यूल जो है वो स्प्रेड होने की कोशिश करते हैं। अभी क्या कर रहे थे कि वो आपस में बाइंड होने की कोशिश कर रहे थे, minimum possible surface area acquire करने की कोशिश कर रहे थे, बट टेम्परेचर इंक्रीज होने के कारण क्या हुआ, ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन का बॉन्ड टूट जाता है, जिसके कारण surface tension जो है वो डिक्रीज हो जाता है। सो surface tension क्या होता है? Attraction of particle in the surface layer by the bulk of the liquid which tends to minimize the surface area. Bulk molecule जो सरफेस पे एट फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगाते हैं उसके कारण बल्क सरफेस के मॉलिक्यूल बल्क में आने की कोशिश करते हैं, जिससे कि लिक्विड की ड्रॉप जो है अपने आप को मिनिमम पॉसिबल सरफेस एरिया में एक्वायर करने की कोशिश करती है। So this is all about this question. Now wetting agent, जिनको हम सर्फेक्टेंट्स भी कहते हैं, have what HLB value. Wetting agent या सर्फेक्टेंट जो होते हैं उनकी HLB value क्या होती है? ऑप्शन ए है seven to nine, option B one to three, option C three to six and option D eight to eighteen. So answer है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सेवन टू नाइन होती है वेटिंग एजेंट की HLB value. Wetting agent पहले देख लेते हैं क्या होते हैं। वेटिंग एजेंट सर्फेक्टेंट ये केमिकल सब्सटेंस होते हैं जो कि इंक्रीज करते हैं spreading and penetration of the liquid by lowering its surface tension. Wetting agent एक ऐसे एजेंट्स होते हैं जो लिक्विड का surface tension जो है, लिक्विड ड्रॉप की surface tension उसको रिड्यूस कर देते हैं, जिसके कारण उसकी लिक्विड ड्रॉप की स्प्रेडेबिलिटी जो होती है उसको बढ़ाते हैं। देखिए इस केस में क्या है कि ये लिक्विड ड्रॉप जो है इसमें फोर्स ऑफ कोहेजन बहुत ज़्यादा है, आपस में मॉलिक्यूल जो है एक दूसरे के साथ बहुत सारे बहुत अटैच्ड हैं, बहुत फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रहा है एज कंपेयर टू जो ये जो सॉलिड सरफेस है उस पर होने के बजाय आपस में बहुत ज़्यादा एक दूसरे से अटैच्ड हैं। देन वेटिंग एजेंट ने क्या किया कि इसके surface tension को थोड़ा सा रिड्यूस किया, फिर ये जो है at the surface of the solid जो है उस पर भी उतना ही अट्रैक्शन है as compare to that of अपने आप में अट्रैक्ट होने के। देन थर्ड केस में क्या किया कि वेटिंग एजेंट ने और रिड्यूस कर दिया surface tension, जिससे कि क्या हुआ, ये लिक्विड ड्रॉप जो है ये इवनली स्प्रेड हो गई है सॉलिड सरफेस पे। तो वेटिंग एजेंट का यही काम होता है, पेनिट्रेशन बढ़ा देते हैं वो लिक्विड ड्रॉप की at the solid, at the surface of the solid.
तो HLB value देखिए क्या होती है। HLB बैलेंस जो होता है ये एक्सप्रेशन होता है जो रिलेशनशिप दिखाता है between the hydrophilic and hydrophobic groups of the surfactant. Surfactant जो होता है उसमें दोनों ही ग्रुप होते हैं, हाइड्रोफिलिक भी होते हैं, हाइड्रोफिलिक मीन्स वाटर लविंग होते हैं, वाटर के लिए एफिनिटी होती है इनकी, एंड लायोफिलिक जो वाटर हिटिंग होते हैं, वाटर के लिए एफिनिटी नहीं होती इनकी। तो वेटिंग एजेंट जो है वो इस रेंज में आते हैं, सेवन टू नाइन होता है इनका HLB value wetting agent का। और भी देखिए ये सारी ही रेंज आपको याद करनी चाहिए, बहुत ज़्यादा पूछी जाती हैं। हाइड्रोफिलिक्स एंड लाइयोफिलिक्स, हाइड्रोफिलिक इस रेंज में आते हैं एंड लाइपोफिलिक जो है वो इस रेंज में आते हैं। सॉल्युबलाइजिंग एजेंट देखिए हाइड्रोफिलिक होते हैं, डिटर्जेंट ईजिली सॉल्युबल हो जाते हैं वाटर में। Oil in water emulsifying agent जो होती है उनकी ये होती है HLB value. Then wetting and spreading agent जो है उनकी होती है seven to nine. Water in oil emulsifying agent जो है उनकी होती है ये थ्री टू एट होती है HLB value. And most anti foaming agent जो होते हैं उनकी होती है from one to three HLB value. So this is all about wetting agent and surfactant HLB value. So now Carr's compressibility index gives an idea about Carr's compressibility index idea देता है हमें किस चीज़ के बारे में। Option A volume occupied by the powder, B cohesiveness of the powder, C flow property of the powder या डी नन ऑफ दिस। तो आंसर इस क्वेश्चन का option C flow property of powder के बारे में हमें आइडिया देता है कार्स कंप्रेसिबिलिटी इंडेक्स। ये डेरिवेशन है कार्स कंप्रेसिबिलिटी इंडेक्स कैसे निकाला जाता है। बल्क डेंसिटी क्या होती है, mass divided by bulk volume. अगर पाउडर को हम मेजरिंग सिलेंडर में रखते हैं तो देखते हैं कितना वॉल्यूम वो इनिशियली ऑक्यूपाई कर रहा, कर रहा है, उसी को हम कहते हैं bulk volume. Then tap density mass divided by tapped volume, उसी पाउडर को उसी सिलेंडर में टैप किया जाता है टेबल की मदद, टेबल पे, एंड देन देखा जाता है कि आफ्टर टैपिंग जब सेटल हो गया है वो बॉटम पे, उसके बाद वो कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई कर रहा है, that is called tapped volume. Then ये रेशियो निकाली जाती है, ये भी रेशियो बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्स में पूछी जाती है, तो प्लीज़ इसे भी याद रखें। ये रेशियो होती है tap density divide by bulk density and Carr's index निकाला जाता है tap density minus bulk density divide by tap density into hundred. तो अगर इस, इसकी रेशियो दी, रेशियोज दी हुई हैं, देखिए अगर ये फाइव टू फिफ्टीन के बीच में होता है तो माना जाता है पाउडर का एक्सीलेंट फ्लो है, ट्वेल्व टू एटीन के बीच में है तो पाउडर का गुड फ्लो प्रॉपर्टी है, एटीन टू ट्वेंटी थ्री के बीच में सेटिस्फैक्ट्री प्रॉपर्टी है, ट्वेंटी थ्री टू थर्टी फाइव के बीच में पुअर प्रॉपर्टी है, फ्लो, पुअर फ्लो करता है पाउडर, थर्टी फाइव टू थर्टी एट के बीच में very poor and greater than forty extremely poor flow property है पाउडर की। So this is all about this question. Now which of the following gel shows thixotropic behaviour? कौन सा जेल इसमें से थिक्सोट्रॉपिक बिहेवियर दिखाता है? Bentonite, starch, pectin and silica. तो आंसर है इसका ऑप्शन ए bentonite. थिक्सोट्रॉपिक अपनी हमने पहले ही देखा था अपनी स्लाइड्स में।
जो कि शीयर थिनिंग एजेंट होते हैं। जैसे जैसे उसको हम शेक करते हैं वैसे वैसे वो और पतले होते रहते हैं, लेस विस्कस होते रहते हैं। bentonite ओरिजिनली पाउडर फॉर्म में होता है, जब इसको मिलाया जाता है जेल बनाने के लिए देन वो इस फॉर्म में हो जाता है। जितना ही इसको मिलाया जाता है उतना ही ये लेस विस्कस होता रहता है, पतला होता रहता है, जिससे कि इसको ईजिली अप्लाई किया जा सकता है बॉडी पार्ट्स पे। bentonite जो होता है उसको हम मॉन्टमोरिलोनाइट भी कहते हैं। ये बहुत ही इफेक्टिव हीलिंग क्ले माना जाता है, माना जाता है कि बहुत ही powerful and effective healing clay है ये। इसको एक्सटर्नली यूज़ किया जाता है क्ले, इसको एक्सटर्नली यूज़ किया जाता है के पॉलिटिस में, मड पैक्स में and in, in bath and skin care, care recipes में भी इसको यूज़ किया जाता है। क्ले पॉलिटिस में, क्ले पॉलिटिस में क्या किया जाता है कि इसका जो सॉफ्ट मास है इसको बॉडी के पार्ट्स पे, अलग-अलग डिफरेंट पार्ट्स पे लगाया जाता है। बॉडी में इन्फ्लामेशन और पेन जो है उसको रिलीव करने के लिए, बॉडी में कहीं सूजन है और उस सूजन की वजह से जो पेन होता है बॉडी में उसको रिलीव करने के लिए भी इस जेल को यूज़ किया जाता है। So next, now creaming is dash process. Creaming किस तरह की प्रोसेस है? इरिवर्सिबल प्रोसेस है, रिवर्सिबल प्रोसेस है, डिफिकल्ट प्रोसेस है या बोथ बी एंड सी। तो आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन है इरिवर्सिबल प्रोसेस है क्रीमिंग। देखिए ये एक तरह का गुड इमल्शन है जिसमें जो डिस्पर्स्ड फेस है वो इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है डिस्पर्जन मीडियम में। बट कोएलेसेंस क्या होता है? कोएलेसेंस एक ऐसी स्टेट होती है जिसमें जो ये जो डिस्पर्स्ड फेस है they came together to form a one mass और होल। ये डिस्पर्स्ड फेस जो है ये एक दूसरे के साथ आ जाता है और एक तरह का होल मास फॉर्मेशन कर देता है। ये भी अनस्टेबल, ये अनस्टेबिलिटी होती है इमल्शन में, ये सारे ही, तो ये सारी ही आप देखिए कोएलेसेंस एक होल मास फॉर्मेशन हो जाती है। फ्लॉक्यूलेशन में क्या होता है कि यही पार्टिकल जो है ये केम टुगेदर बट ये स्मॉल लम्ब्स की फॉर्म में एक दूसरे के क्लोज आ जाते हैं और स्मॉल लम्ब्स बन जाते हैं। देन, देन उसके बाद क्रीमिंग, क्रीमिंग क्या होती है? अपवर्ड मोशन होता है डिस्पर्स्ड फेस पार्टिकल का, जो कि पार्टिकल के, जो कि इमल्शन के टॉप पे एक लेयर जो है वो फॉर्मेशन हो जाती है, उसी को हम कहते हैं क्रीमिंग। ब्रेकिंग क्या होता है? कंप्लीटली जो इमल्शन है वो पूरी तरह ब्रेक हो गया है, पूरी तरह अब उसमें कुछ भी पॉसिबल नहीं है, चाहे उसको शेक कर लिया जाए बट वो पहले जैसे इमल्शन नहीं बन सकता, तो उसे हम कहते हैं ब्रेकिंग। तो ये सारी ही जो होती हैं ये इंस्टेबिलिटी होती है, फिजिकल इंस्टेबिलिटी इमल्शन की नाम से जानी जाती है ये। So this is all about this question. The blend between Tween 20 and Span 20 form which type of emulsion? किस तरह के इमल्शन बनाते हैं इनके बीच के blend? Milky emulsion, water in oil emulsion, oil in water या हार्ड इमल्शन। अब तो आंसर है इसका option C, oil in water type के इमल्शन बनाते हैं। देखिए ये दो तरह के इमल्शन है, ये water in oil emulsion है जिसमें वाटर प्रेजेंट है as a dispersed phase and oil जो है वो कॉन्टिन्यूस फेज में सॉल्यूशन फॉर्म प्रेजेंट है ऑयल। जबकि oil in water type, oil in water emulsion में क्या होता है, उल्टा होता है, इसका डिस्पर्स्ड फेज ऑयल है एंड डिस्पर्शन मीडियम वाटर है। सर्फेक्टेंट का क्या काम होता है, जो अभी हमने पहले देखा, सर्फेक्टेंट क्या करते हैं, इमल्शन जो है उसमें फिजिकल इंस्टेबिलिटी हमने देखी, जैसे ब्रेकिंग हो जाती है, क्रीमिंग हो जाती है, कोएलेसेंस क्यों होती है, क्योंकि पार्टिकल आपस में बाइंड हो जाते हैं और एक बिग मास फॉर्मेशन कर देते हैं। कभी वो मास टॉप पे जाके क्रीमिंग या ब्रेकिंग कर देते हैं और कभी-कभी कोएलेसेंस या फ्लॉकुलेशन कर देते हैं। बट सर्फेक्टेंट क्या करते हैं, इन पार्टिकल्स पे एड्जॉर्ब हो जाते हैं, जिससे ये सारी फिजिकल इंस्टेबिलिटी को ये प्रिवेंट करते हैं। दैट इज़ वाई सर्फेक्टेंट को बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है फार्मास्यूटिकल प्रिपरेशन जो है उनमें भी इमल्शन, क्रीम एंड ऑइंटमेंट बनाने के लिए। So next, Brownian movement of particle dash sedimentation. Brownian movement जो है वो क्या करती है, सेडिमेंटेशन को प्रिवेंट करती है, असिस्ट करती है, एनहांस करती है या नो इफेक्ट। तो आंसर इस क्वेश्चन को ऑप्शन है प्रिवेंट करती है ब्राउनियन मूवमेंट पार्टिकल के सेडिमेंटेशन को। ब्राउनियन मूवमेंट होती क्या है, ये रैंडम मूवमेंट होती है कोलाइडल पार्टिकल्स की जो कि सस्पेंडेड है लिक्विड या गैस में। ये लिक्विड या गैस में ये कोलाइडल पार्टिकल सस्पेंडेड हैं, तो इस तरह की मूवमेंट देखिए जिग जैग मूवमेंट कहते हैं इसको, ब्राउनियन मूवमेंट को। इस, तो इसके कारण क्या होता है कि स्टेबिलिटी बढ़ाती है किसी भी प्रिपरेशन की। ये जो है इसको माइक्रोस्कोप के थ्रू ऑब्जर्व किया जा रहा है लाइट सोर्स की मदद से, प्रिवेंट करती है setting of the particle at the bottom of the container, जिसकी वजह से स्टेबिलिटी जो है प्रिपरेशन की वो बढ़ जाती है। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे pharmacology chapter 1 basic pharmacology के एमसीक्यू। एमसीक्यू कवर किए जाएंगे from question number 1 to question number 10। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe कीजिए, हिट कीजिए नीचे दिए हुए Subscribe बटन पे, ताकि आपको Pharmacy से रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलती रहे और आपका Support हमारे साथ यूं ही बना रहे। अगर आपको कोई सवाल या सुझाव है तो नीचे दिए हुए कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। ये कुछ हमारे रिलेटेड वीडियोस के लिंक हैं जिन पे क्लिक करके आप उनको देख सकते हैं। दोस्तों LEARNINGPHARMACY.IN पे आने के लिए और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो में।